नमस्कार दोस्तों, मैं हूं एस पी शर्मा, आप देख रहे हैं green garden channel. Green garden channel में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करेंगे एडेनियम फ्लावर प्लांट में बरसात के बाद यानी कि September Month में आप कैसे फर्टिलाइज़र करेंगे और इसका केयर कैसे करेंगे। देखिए, बरसात के बाद मेरा जो प्लांट है, ये प्लांट की कुछ परिस्थिति ऐसे है। कंडीशन देखिए, कंडीशन में कोई भी दिक्कत नहीं है, कोई भी परेशानी नहीं है, बिल्कुल हेल्दी है, अच्छा है। और ये ग्राफ्टेड एंड नॉन ग्राफ्टेड दोनों ही हैं। ये जो ब्रांच देख रहे हैं, यहाँ से पहले फ्लावर खिल चुके हैं, ये है ग्राफ्टेड पोर्शन और बाकी जो प्लांट पूरा है ये नॉन ग्राफ्टेड है। और देखिए इसमें बहुत सारे फल भी लगा हुआ है। ये देखिए, दो फल यहाँ पर लगा हुआ है, दो फल यहाँ पर लगा है और दो यहाँ पर लगा है, यानी कि सिक्स फ्रूट्स है। और इसमें इसको सीड पॉड कहा जाता है। ये धीरे धीरे मैच्योर हो रहा है। इन केस आपके अगर सीड पॉड नहीं लग रहा है आपके फ्लावर प्लांट में, तो आपको इससे पहले भी मैंने अपडेट दिए थे, उस वीडियो को देख लेना चाहिए। ऊपर आई बटन में मैं एक लिंक प्रोवाइड करा दूंगा, उससे आप देख सकते हैं। ये देखिए, इसमें फ्लावर तो खिले हुए हैं और बर्ड्स भी है। ये देखिए, यहाँ से हल्का सा इन्फेक्टेड हुआ है, तो मैं इसमें कुछ पेस्टिसाइड दे देंगे, अभी नहीं दिए थे। और हर टिप्स में अभी फ्लावर आएंगे कुछ ही समय में, और भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। मेरे पास और भी बहुत सारे फ्लावर प्लांट है, रोजी वैरायटी की है, ये सिंगल सिंगल है, ये देखिए, लेकिन कलर बहुत ही खूबसूरत कलर है। तो चलिए आज ज़्यादा देर ना करते हुए इसमें जो फर्टिलाइज़र या केयर होना चाहिए उसके बारे में मैं डिस्कस करता हूँ। सबसे पहले तो आपका अगर सॉइल मीडिया में है या सिंडर मीडिया में है, दोनों को एक साथ फर्टिलाइज़र देना है, इसको ध्यान रखिएगा। जो सिंडर मीडिया में है उसका आपको वीकली फर्टिलाइज करना है और जो सॉइल मीडिया में है उसको आपको पंद्रह दिन में एक बार फर्टिलाइज करना है। ये देखिए, ये जो नीचे की जो कॉडेक्स है, ये कॉडेक्स कितने मोटे हो चुके हैं, ये सॉइल के नीचे चले गए। और सॉइल देखिए कितना ड्राई है, इतने ड्राई होने के बाद ही आपको वाटरिंग करना है, उससे पहले आपको वाटरिंग नहीं करना, क्योंकि अंदर कुछ मॉइस्चर बना हुआ रहता है और इतना ही कम मॉइस्चर की ज़रूरत पड़ते हैं एडेनियम फ्लावर प्लांट को, और साथ में रोज़ फ्लावर प्लांट को भी इतना ही कम मॉइस्चर की ज़रूरत पड़ते हैं। ये देखिए, फ्लावर अभी ऐसा लग रहा है थोड़ा सा झुक गए, लेकिन इसमें जैसे ही फट वाटरिंग कर देंगे तो ये फ्लावर फिर से ठीक हो जाएगा और कुछ नहीं होगा इसमें। और प्लांट देखिए, थोड़ा सा वाटर कम होने के बाद भी प्लांट बिल्कुल, प्लांट की लीफ बिल्कुल नहीं झुका, कुछ नहीं हुआ है। चलिए इसमें पेस्टिसाइड की बात कर लेते हैं। पेस्टिसाइड में आपको देना है इमिडाक्लोप्रिड, ओनली इमिडाक्लोप्रिड देने से ही चल जाते हैं और पंद्रह दिन में एक बार आप ही दीजिए, एक बार सैप और नहीं तो रिडोमिल गोल्ड और बेबिस्टिन जो भी है आपके पास, दो ग्राम एक लीटर पानी में डिज़ोल्व करके आपको स्प्रे कर देना है तो आपका फ्लावर प्लांट अच्छा रहेगा। इससे पहले मैंने ये देखिए फंजीसाइड स्प्रे किए थे, उसका कुछ स्पॉट इसमें आप देख पा रहे हैं। ऐसा करके आपको फंजीसाइड और पेस्टिसाइड देते रहना है। बारिश के टाइम में हेवी रेन होने के कारण कंटिन्यू ट्वेंटी वन डेज़ तक, यानी कि इक्कीस दिन तक बारिश होने के कारण इसको मैंने शेड में रखा था और जितनी प्लांट है सभी प्लांट को मैंने शेड में रखे थे, एडेनियम फ्लावर प्लांट को। और अभी भी ऑलमोस्ट सेमी शेड में है, अभी हल्की बारिश आते हैं तो थोड़ा सा गिली हो जाते हैं, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। मेरा मीडिया जो हो मीडिया बहुत ही अच्छा है। चलिए दोस्तों, और एक बात है, मैं ऊपर एक लिंक प्रोवाइड करा दे रहा हूँ, उस लिंक से आप क्लिक करके कुछ जो अभी गणेश जी आ रहा है उसके डेकोरेशन के बारे में या और भी डेकोरेटिव की जो चैनल है उस चैनल की एक लिंक, उस जगह पर जाके आप हेल्थ टॉपिक्स या फूड से रिलेटेड और डेकोरेटेड से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें आप देख पाएंगे। ये हमारे घर के दो बच्ची हैं, उन लोगों ने नया चैनल खोला है। इस चैनल को आप लोग देखिए और आप लोग शेयर भी कीजिए, लाइक भी कीजिए और सब्सक्राइब भी कर लीजिए। बहुत ही अच्छी चैनल है, ये अभी न्यू है। आप लोग अगर हेल्प कर देंगे तो ये और आगे बढ़ सकते हैं, उन लोगों को भी अच्छा लगेगा। ऊपर देखिए एक बटन आ चुके हैं, उस बटन में आप क्लिक कर दीजिए तो आपको वो चैनल दिख जाएगा। चैनल का नाम है राजौरिया सिस्टर्स। चलिए अब जो फंजीसाइड है, फंजीसाइड के बारे में तो बात कर लिया, पेस्टिसाइड भी बात कर लिया। अभी इसमें जो फर्टिलाइज़र लेना है फर्टिलाइज़र ले लेते हैं फटाफट। और एक बात है, फर्टिलाइज़र लेने से पहले ये देखिए जो शीट पड है, इनके आपके पास आपके फ्लावर प्लांट में बहुत फ्लावर आते हैं और शीट पड नहीं आते। इससे पहले भी मैंने शेयर किया था, अभी फिर से मैं बता रहा हूँ। तो आपको भी लिक्विड फर्टिलाइज़र जो है वो आपको स्प्रे करना है और नहीं तो ये सॉइल में मीडिया में दे देना है। तो सीवीड लिक्विड फर्टिलाइज़र आप देंगे तो अमेजिंग रिजल्ट आपको आएगा। इसमें फ्लावर भी ह्यूज क्वांटिटी में खिलेंगे और साथ में जो है शीट पॉट शीट पॉट बहुत सारे शीट पॉट आपके फ्लावर प्लांट में हो जाएंगे। देखिए इस प्लांट में शीट पॉट आ चुके हैं सिक्स। चलिए आप फर्टिलाइज़र देंगे। सबसे पहले देखिए मैं नीम खली लेंगे। नीम खली लेने के लिए आपको ये मेरा जो स्पून है आधा चम्मच का स्पून है। ये देखिए मैं इससे दो स्पून यानी कि एक चम्मच नीम खली, टोटल पाँच ग्राम करीब नीम खली हम इसमें दे देंगे सबसे पहले। और ये जो नीम खली है ये पंद्रह दिन में एक बार आपको देते रहना है। ये देखिए इस साइड और एक चम्मच यानी कि पाँच ग्राम आपका जो स्टील की जो चाय की चम्मच है वो चम्मच से आपको एक चम्मच लेना है।
और ऐसे करके आपको दे देना है। ये नीम खली दे दिए हैं। एक अभी अलग से कोई कंपोस्ट देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये सॉयल जब तैयार किए थे उसमें हम लोगों ने जो ड्राई लीफ था वो लीफ डाला था, इसलिए इसमें नीचे तो कंपोस्ट है ही है, तो बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं पड़ती। अभी थोड़ा सा हल्का हाथों से थोड़ी सी गुड़ाई कर देंगे, ताकि जब भी वाटर देंगे या फर्टिलाइज़र लिक्विड फर्टिलाइज़र प्रोवाइड कराएंगे तो इसमें जो सॉयल है सॉयल उसको एब्जॉर्ब कर ले अच्छा से। देखिए हल्का सा गुड़ाई हो गया और हमारा जो नीम खली है, नीम खली बिल्कुल सॉयल के साथ मिक्स हो चुके हैं। इसके बाद लेंगे एक लीटर वाटर। एक लीटर वाटर में हम मिलाएंगे, देखिए ये मेरे पास सागरिका है, सागरिका यानी कि सीविड लिक्विड फर्टिलाइज़र, बहुत ही अच्छा लिक्विड फर्टिलाइज़र है। तो एक लीटर वाटर में हम दो एम एल करीब मिलाएंगे, आप कुछ मेजर कर लेना। ये मैं दो एम एल दो एम एल मिला दिए हैं। दो एम एल मिलाने के बाद इसको आप थोड़ा सा डाइल्यूट कर लेंगे। ये देखिए वाटर का जो कलर है, कलर बिल्कुल चेंज हो चुके हैं। इसके बाद जो फर्टिलाइज़र लेना है वो है एन पी के जीरो बावन चौंतीस। ये देखिए इसका नाम है मोनो पोटाशियम फॉस्फेट जीरो बावन चौंतीस। तो जीरो बावन चौंतीस एक लीटर वाटर में कितना मिलाएंगे? एक लीटर वाटर में मिलाने के लिए हमको ये चम्मच जो है ढाई ग्राम, ढाई ग्राम के चम्मच से एक चम्मच, यानी कि आपके पास स्टील के चम्मच होंगे उसका आधा चम्मच आपको इसमें मिलाना है, इससे ज़्यादा नहीं मिलाना। और इसके साथ इतना ही क्वांटिटी में हमको लेना है एप्सम सॉल्ट। ये देखिए एप्सम सॉल्ट यानी कि मैग्नीशियम सल्फेट, इतना ही क्वांटिटी में हम मैग्नीशियम सल्फेट मिला देंगे। ये मिल चुके हैं। जीरो बावन चौंतीस इसके लिए देंगे। जीरो बावन चौंतीस में जीरो परसेंट नाइट्रोजन होंगे और उसके बाद फिफ्टी टू परसेंट होंगे phosphorus और चौंतीस यानी कि थर्टी फोर परसेंट होंगे इसमें potash. तो इसमें अभी potash और phosphorus की ज़्यादा ज़रूरत है, इसीलिए हमको जीरो बावन चौंतीस लेना है। और जीरो बावन चौंतीस लेंगे तो आपको फ्लावर प्लांट में ह्यूज क्वांटिटी में फ्लावर भी आएंगे और ये जो सीड पॉड है, सीड पॉड मैच्योर होगा, इसमें सीड्स जो बनेंगे बिल्कुल मैच्योर्ड सीड्स बनेंगे और बहुत ही अच्छा सीड्स बनेंगे। और इसके बाद जो टिप्स में अभी फ्लावर नहीं है उसमें फ्लावर भी काफ़ी ज़्यादा आएंगे। चलिए आप ये जो फर्टिलाइज़र है, फर्टिलाइज़र को थोड़ा सा डाइल्यूट कर लेते हैं और जो भी केमिकल फर्टिलाइज़र डाले हैं वो पूरा वाटर सोल्यूबल फर्टिलाइज़र है। और मेरे पास ये जो काप है, ये काप से हम दो कप यानी कि चार सौ से पाँच सौ एम एल इस ये जो पॉट है, मेरा पॉट एक आठ इंच का पॉट है, आप देख पा रहे हैं। तो ये पॉट में हम प्रोवाइड कराएंगे। ये देखिए ऐसा करके धीरे धीरे करके प्रोवाइड करा देंगे। एक कप हो गया, एक कप दूसरी साइड से धीरे धीरे देंगे ऐसे करके।
ये देखिए, दो कप दे दिए और आधा कप मैंने और ले लिए हैं, इसको भी आधा कप और दे देंगे। ये देखिए, ये फर्टिलाइज़र हो गया देना। बाकी बचा जो फर्टिलाइज़र है वो फर्टिलाइज़र मैं दूसरे प्लांट को प्रोवाइड करा दूंगा। तो ऐसे करके आप अगर केयर करेंगे तो आपका फ्लावर प्लांट काफ़ी अच्छा होगा। और आप चाहते हैं तो हर दस दिन अंतर से एक बार सीवीड लिक्विड फर्टिलाइज़र आप स्प्रे कर सकते हैं। दो एम एल एक लीटर पानी में मिलाकर स्प्रे करना है आपको, तो आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया है और अगर पसंद आते हैं तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब जरूर कर देना। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो लेकर आऊँ आप तक तुरंत पहुँच सके। Thanks for watching.